Hello friends, आज हम आपको छत्तीस नंबर बताएंगे। इसमें क्या बोलता है कि पहले आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाइए, उसके बाद आप क्या कैपिटल फंड और उसके बाद आप बैलेंस शीट बनाइए। मतलब तीनों चीज़ बोल रहा है इसमें बनाने के लिए। छोटा सा दिया हुआ तीन, तीन दो तीन गो करके तो तुरंत बन जाएगा आराम से। बस थोड़ा समझने वाला है क्योंकि एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। जैसे कि मान लीजिए जो भी पेमेंट करते हैं तो क्या हो गया आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट्स अकाउंट से हम जब भी इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाएंगे तो एक चीज़ हम हमेशा याद रखेंगे, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में क्या होता है कि जो भी मिला उसको हम किस में दिखा देते हैं, रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में। जैसे मान लीजिए छः लाख साठ हज़ार मिला तो हम दिखा दिए कि मिला पैसा, हम दिखा दिए रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में। लेकिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट क्या बोलता है कि नहीं, जितना मिला उससे मतलब नहीं है हमको, इस साल का एक्चुअल में कितना हमको कमाई होना चाहिए वो हम दिखाएंगे। ये बोलता है कि हमको जितना मिल गया वो हम दिखा देंगे, जितना मिला और जितना खर्चा हुआ उसी को हम दिखाएंगे। लेकिन बोलता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर नहीं, इस साल का जो भी खर्चा होगा, जो भी कमाई होगा, हमको मिला या नहीं मिला या मिलेगा कुछ भी मैटर नहीं करता, उसको हम दिखा देंगे किसमें, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। जैसे सैलरी दे दीजिए, देख लीजिए तीन लाख तीस हज़ार रुपया हम दिए salary, receipt and payment account दिखा देता थी क्या तीन लाख तीस हज़ार रुपया हम दिए तो दिखा देंगे। लेकिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट क्या बोलता है कि इस साल का खर्चा कितना है वो हम दिखाएंगे। फिर देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि ग्यारह महीना के लिए सिर्फ और सिर्फ तीन लाख तीस हज़ार रुपया है, तो एक महीना पहले हम देख लेंगे कि बारह महीने के लिए कितना होता है। एक सेकंड पे देख लीजिए, ग्यारह महीने के लिए कितना है आपको, ग्यारह महीने के लिए आप ऐसे करके भी देख सकते हैं, या फिर ग्यारह महीना के लिए आपको तीन लाख तीस हज़ार रुपया सैलरी मतलब हम पेड किए, तो एक महीना के लिए क्या होगा आपको तीन लाख तीस हज़ार, तीस हज़ार बाय ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह तिया तैंतीस डबल जीरो तीस हज़ार रुपया। मतलब क्या एक महीना का कितना है तीस हज़ार रुपया, इसलिए ग्यारह महीना का कितना हो जाएगा तीन लाख तीस हज़ार रुपया। समझे बात? तो देखिए आपको ग्यारह महीना के लिए सिर्फ हम सिर्फ पेड किए तो हम दिखा दिए कि आज हम ग्यारह महीना के लिए पेड कर दिए तो पैसा हमारा चले गया, समझे? तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में दिखा दिए। लेकिन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट क्या बोलता है कि नहीं, इस साल का कितना खर्चा है हमारा तीस हज़ार रुपया और है एक महीना का, जो कि हम छोड़ दिए, सिर्फ और सिर्फ ग्यारह महीने का तीन लाख तीस हज़ार रुपया है। तो क्या कर देंगे हम, खर्चा कितना दिखाएंगे तीन लाख साठ हज़ार रुपया, तीन लाख तीस हज़ार रुपया ग्यारह महीने का और तीस हज़ार रुपया आउटस्टैंडिंग है जो कि हम खर्चा करेंगे अगले साल देंगे, वो कितना हो जाएगा पूरा मिला के तीन लाख साठ हज़ार इस साल का हमारा सैलरीज में खर्चा है। उसी तरह देखिए आप स्पोर्ट्स इक्विपमेंट है, इसको भी आपको समझने की जरूरत है कि स्पोर्ट्स इक्विपमेंट में यहाँ पे दिया हुआ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि देखिए इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह का मतलब क्या, एक जनवरी, एक जनवरी दो हज़ार सत्रह जो कि हमारा साल शुरू होगा और इकतीस दिसंबर को ख़त्म हो जाता है। तो ओपनिंग में हमारा तीन लाख रुपया का था स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, मतलब एसेट हमारा कितना था देख लीजिए तीन लाख रुपये का।
स्पोर्ट्स इक्विपमेंट कितना था साल के शुरू में मेरा 3 लाख रुपए का। फिर देखिए यहाँ पे कुछ नहीं दिया, मतलब क्या इस साल हम कितना खरीदे, मतलब पेमेंट किए, मतलब क्या हम, मेरा खर्चा कितना हुआ 4 लाख रुपया किस पे, स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, मतलब क्या हम खरीदे 4 लाख रुपये का, और साल के शुरू में 3 लाख था, और साल ही में इसी साल हम कितना का खर्चा किए 4 लाख रुपये का, और हम खरीद लिए स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, समझे, खेलकूद के लिए कोई कुछ सामान। परचेज कितना का किए 4 लाख रुपये थे, 3 लाख में 4 लाख जोड़ेगा तो 7 लाख रुपये आपको हो गया टोटल स्पोर्ट्स इक्विपमेंट। फिर देखिए आपको साल के लास्ट में दिया हुआ है क्या है 31 दिसंबर 2017, जबकि हम जो जब हमारा अकाउंट बंद होता है, कब बंद होता है 31 दिसंबर 2017 को, उस टाइम 6,50,000 का हमारा स्पोर्ट्स इक्विपमेंट था। सो साल के शुरू में कितना था, साल में कहाँ गया 7 लाख का था, समझे। टोटल स्पोर्ट्स इक्विपमेंट कितना था 7 लाख का था, और साल के लास्ट में कितना वो का रह गया 6,50,000 का। इस साल मतलब पूरे साल में डिप्रिसिएशन कितना लगा आपको 50,000 रुपया, समझे। देखिए स्पोर्ट्स इक्विपमेंट 2017 में कितना का था टोटल 7 लाख का, और साल के अंत में जब हम अकाउंट बंद करने लगे तो 6 लाख, वही 7 लाख वाला 6,50,000 का हो गया। तो कितने का डिप्रिसिएशन आया 50,000 का। तो देखिए आप स्पोर्ट्स इक्विपमेंट यहाँ पे हम नहीं दिखाएंगे 4 लाख, क्यों? क्योंकि वो हमारा बैलेंस शीट नहीं दिखा रहा है, समझे। इसमें हम एसेट नहीं दिखाएंगे, क्या दिखाएंगे आपको कितना का डिप्रिसिएशन है, कितना खर्चा हुआ, कितना लॉस हुआ, सिर्फ और सिर्फ उसी को दिखाते हैं किसमें, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। कितना खर्चा हुआ स्पोर्ट्स इक्विपमेंट में, तो 50,000 क्या हो जाएगा डिप्रिसिएशन, आपको क्या हो जाएगा यहाँ पे डिप्रिसिएशन ऑन स्पोर्ट्स इक्विपमेंट में ना 50,000 रुपये का खर्चा, समझे, या लॉस समझिए आप। फिर देखिए आपको हम इनकम रिसिप्ट साइड में आते हैं। रिसिप्ट मतलब क्या, जो हमको इनकम होगा, हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में किसका एंट्री करते हैं, इस साल का जो भी होगा, इस साल का जो भी होगा। देखिए हमको रिसीव हुआ 6,60,000 रुपया ही इस साल का, लेकिन हमको 2016 में ही इस साल का मतलब 2017 का रिसीव हो गया था 20,000 रुपया, और तो कमाई तो इस साल का है। देखिए 2016 में ही इस साल का मिल गया था, तब इस साल का हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे, समझे। 6,60,000 रुपया मिला इस करंट ईयर में हमको 2017 में, लेकिन 2016 में ही 2017 का मिल गया था 20,000 रुपया, मतलब कमाई है हमारा, समझे, 6,60,000 20,000, 6,80,000 रुपया हमारा कमाई हो जाएगा। फिर देखिए आपको 8% से हम एक इन्वेस्टमेंट किए थे, समझे, कितना निकालेंगे वो हम आपको बताएंगे बैलेंस शीट बनाने वक्त में कि 5 लाख रुपया होता है, 5 लाख रुपया आप समझ लीजिए हम इन्वेस्टमेंट किए थे, समझे, उसमें 8% से ब्याज दिए तो 40,000 रुपया हमको मिला, समझे, तो क्या हो जाएगा वो हमारा इनकम हो जाएगा 40,000 रुपया, ये हमारा डायरेक्ट इनकम हो जाएगा। जोड़ेंगे 6,80,000 में सात चालीस हज़ार तो 7,20,000 हो जाएगा, ये 7,20,000, 7,20,000, इसको 3,60,000 50,000 मतलब क्या 4,10,000 घटा देंगे 7,20,000 में तो आपको तो हो जाएगा 3,10,000 रुपया हो जाएगा, जो कि क्या हो जाएगा सरप्लस हो जाएगा, समझे, मतलब हमारा कमाई ज़्यादा है और खर्चा कम है। उसी तरह देखिए आप क्या बनाएंगे, opening capital account, opening capital account 31 दिसंबर 2016, हाँ, वो इसी दिन बनेगा।
ओपनिंग देख लीजिए इसमें क्या क्या आएगा। हम उस उसको उस उसका लिखेंगे जो इकतीस दिसंबर 2016 का ट्रांजैक्शन हुआ होगा। देखिए कौन कौन हुआ है, एक तो आपको इंटरेस्ट मतलब पूरे साल के लिए शुरू में ही दे दिया है चालीस हज़ार रुपया। और देखिए आपको इकतीस दिसंबर यहाँ पे भी दिख रहा है दो हज़ार सोलह तीन लाख रुपया, इसका भी हो जाएगा एंट्री, समझे। और एक चीज़ दिख रहा है कि एडवांस में देखिए आपको 2016 मतलब क्या साल के शुरू में ही हमको एडवांस के बारे में पता चल गया होगा, समझे। तो बीस हज़ार रुपया ये भी चले जाएगा आपको ओपनिंग कैपिटल फंड में। ओपनिंग कैपिटल फंड मतलब क्या, इकतीस दिसंबर 2016 को जो जो ट्रांजैक्शन होता है ना उसी को एसेट और लाइबिलिटी साइड में दीजिए और कैपिटल फंड निकाल दीजिए। देखिए आपको एट परसेंट इन्वेस्टमेंट किए थे तो हम दिखा दिखाएंगे कितना पर, रुकिए पहले कैश देख लीजिए। हाँ साल के शुरू में वो टू बैलेंस ब्रोट डाउन मतलब क्या, साल के शुरू में कितना था एक लाख नब्बे हज़ार, तो एक लाख नब्बे हज़ार कैश हो जाएगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं कि साल के शुरू में ब्रोट डाउन होता है तो एक लाख नब्बे हज़ार आपको कैश हो जाएगा। फिर देखिए आपको एट परसेंट इन्वेस्टमेंट जो दिया हुआ है इसका एसेट कितना हुआ होगा, साल के शुरू में भी ही ना हम इन्वेस्टमेंट किए होंगे तब ना हमको साल के अंत में चालीस हज़ार रुपये मिला। देखिए आप आठ मान लीजिए कि एक्स रुपया हम लगाए तो एक्स रुपया पे हमको आठ परसेंट मिलेगा ब्याज, जो चालीस हज़ार हुआ। एक्स रुपया मान लीजिए हम लगाए थे, समझे, तो आठ परसेंट से ब्याज मिला तो कितना हो गया था ब्याज चालीस हज़ार रुपया। तो एक्स is equal to क्या हो जाएगा आपको आठ परसेंट को आप ऐसे भी लिख सकते हैं आठ बाई एक सौ, तो एक्स इसको आप हटा के गुना कर सकते हैं, मतलब क्या एट बाई हंड्रेड गुना एक्स is equal to चालीस हज़ार, तो एक्स इस साइड रह जाए, इसी साइड रह जाएगा, चालीस हज़ार गुना hundred by eight is equal to पाँच लाख रुपया। देखिए आप, आप इसे भी समझ सकते हैं, पाँच लाख रुपया पे आप आठ परसेंट से ब्याज निकालिए, क्या हो जाएगा चालीस हज़ार हो गया। मतलब कि साल के शुरू में पाँच लाख रुपया लगाए होंगे तब ना अंत में हमको जाके क्या मिलेगा आठ परसेंट से इंटरेस्ट चालीस हज़ार रुपये मिला मिला होगा। उसी तरह देखिए तो पाँच लाख क्या हो जाएगा हमारा एसेट हो जाएगा, साल के शुरू में लगाए हुए थे एट परसेंट इन्वेस्टमेंट से तो पाँच लाख रुपया हमारा एसेट हो गया। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट देखिए तीन लाख रुपया दिया हुआ है साल के शुरू में, दिया हुआ है तीन लाख रुपया, तो ये भी क्या किधर चले जाएगा हमारा एसेट है तीन लाख रुपया। साल के शुरू में जो जो रहेगा वो कैपिटल फंड में आ जाएगा, शुरू वाला में capital fund opening capital fund बना रहे हैं क्योंकि हम, समझे। फिर देखिए आपको साल के शुरू में हमारा लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी यही है कि दो हज़ार सोलह में दो हज़ार सत्रह का शुरू होगा हुआ होगा, मतलब इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को लाइबिलिटी यही है कि हमको इस साल का कमाई पहले मिल गया, तो हमारे लिए क्या है लाइबिलिटी है। देख लीजिए आप लाइबिलिटी क्यों है बीस हज़ार रुपया कि हम इस साल तो पहले शुरू नहीं हुआ, कमाए नहीं, नहीं लेकिन पहले ही मिल गया हमको, तो वो तो हमारे लिए टेंशन है भाई कि हम इस साल कमाना पड़ेगा, समझे। वही जो मान लीजिए इस साल हम कमा लिए हैं लेकिन हमको मिला नहीं है, लेकिन कमा तो लिए है ना, तो वो हमारा एसेट हो जाएगा, एसेट साइड में चले जाता। तो एट परसेंट सब्सक्रिप्शन एडवांस क्या हो जाएगा बीस हज़ार रुपया आपको लाइबिलिटी हो जाएगा। तो इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपको नौ लाख नब्बे हज़ार, नौ लाख नब्बे हज़ार, बीस से घटा देंगे नौ लाख नब्बे हज़ार में बीस हज़ार तो कितना हो जाएगा नौ लाख सत्तर हज़ार, जो कि हमारा कैपिटल फंड बैलेंसिंग फिगर हो गया। कैपिटल फंड क्या हो गया ये आपको नौ लाख सत्तर हज़ार हो गया, समझे बात। कोई प्रॉब्लम होगा तो कमेंट करिएगा आप लोग, इसी तो हमको नहीं लग रहा है कि प्रॉब्लम होगा कोई। फिर देखिए आपको अब जो जो एसेट होगा इस साइड चले आएगा, समझे, और जो जो लाइबिलिटी होगा बैलेंस शीट बना रहे हैं हम साल के अंत में, समझे।
स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का साल के शुरू में कितना कीमत था, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है तीन लाख रुपया। साल में कितना खरीदे हम, चार लाख का खरीदे, चार लाख का खरीदे, पूरे कितना हो गया, सात लाख रुपया हो गया। और उसी साल हमारा जो सात लाख का था सामान, मतलब स्पोर्ट्स इक्विपमेंट, उसमें पचास हज़ार का क्या लगा, डेप्रिसिएशन लगा, तो कितना हो जाएगा उसका कीमत, छः लाख पचास हज़ार। मतलब क्या, इस साल के अंत में मतलब इकतीस दिसंबर दो हज़ार सत्रह कितना रह जाएगा स्पोर्ट्स इक्विपमेंट का कीमत, सिर्फ और सिर्फ छः लाख पचास हज़ार रुपये, वो हमारा एसेट एसेट साइड में आ जाएगा। एट परसेंट इन्वेस्टमेंट किए थे, पाँच लाख रुपये हमारा एसेट हो जाएगा इस साल का। कैश कितना हो जाएगा आपको एसेट्स, एक लाख साठ हज़ार रुपया। फिर देखिए आप, ये तो एसेट्स हो गया। देखिए इस साल हमारा लाइबिलिटी भी हुआ, रुक जाइए एक सेकंड देखते हैं। लाइबिलिटी ये हुआ कि कैपिटल फंड कितना था, ओपनिंग कैपिटल नौ लाख सत्तर हज़ार रुपया, हम देखे निकाले यहाँ पे नौ लाख सत्तर रुपया हज़ार रुपया हमारा लाइबिलिटी है, समझे। और सरप्लस को जोड़ दिया जाता है, तीन लाख दस हज़ार रुपया जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा आपको, बारह लाख अस्सी हज़ार रुपया। फंड हमेशा क्या होता है, लाइबिलिटी होता है, समझे। नौ लाख सत्तर हज़ार रुपया आपको क्या हो जाएगा, लाइबिलिटी हो जाएगा, उसमें सरप्लस को जोड़ दिया जाता है कैपिटल फंड में, तो बारह लाख अस्सी हज़ार रुपया ये हो जाएगा। आउटस्टैंडिंग सैलरी आपको तीस हज़ार रुपया हो जाएगा, समझे। वो भी हमारा क्या है, लाइबिलिटी है। वो हम देखे हुए थे दस हज़ार तीस हज़ार रुपया कहाँ से आया, क्योंकि वो ग्यारह महीने का तीन लाख तीस हज़ार रुपया हो गया, एक महीना का बच जाता है जो कि हमको पेमेंट करना है, तो वो हमारी लाइबिलिटी है, टेंशन है, समझे। तीन लाख सॉरी तीस हज़ार रुपया हो जाएगा। जोड़ेंगे इधर तेरह लाख दस हज़ार, तेरह लाख दस हज़ार रुपया इधर भी टैली हो जाएगा।